हेलो फ्रेइंच वेलकम तू मैं चानल सुपर लाइफ आज में पनाऊंगी ओलू की क्टिकी तो मैंने यहां पर आलू को बॉयल करके यहां पर इसको मैश करके रखा वह है और यहां पर मैंने लिए है छोटा साबू दाना और मैंने लिए हैं मटा तो आप जो है इसको मैं अबू दाना डाल दूंगी ताकि एक क्रिस्पी बने लिए लिए मिक्स कर दूंगी अब आप इसको सीमे से मिक्स कर दीजिए अब इसमें डाल दीजिए आप मसाला अब कर दो अब कर दो अब कर दो थोड़ी सी यार हिंग लेगी तो इसको अच्छे से मैश कर देजिए अब मत्र भी डाल दी है तो अब यह मत्र वगरा सारा से लेके आप इस तरह से गोड़ गोल करके आप इसका तिकी शेप में बना दीजिए कि मैंने यहां पर देखिए बना रखी है इस सरह से गोल गोल अब ऐसे टिकी बना दीजिए कि मैंने यह टिकी जोने सर से बना दी है और आपके मैं पाने तेल डाल के रख दिया है और अब मैं यह आपर यह टिकी जोने और रख दो लिए अब इसे हलका दोने आपके पक्रिस्पी बनी है आप ऐसे करते रहें कि क्रिस्पी है यह अब मैं इसको नीचे अतार दोंगी देखिए कि देखिए कि पेस्टी है और यह किती न्युटेटिव जी आप लेगे तो सिर्फ आपको आलो की मिलें ही मैंने इसमें साबु दाना और मटर बगर डालके इसको कापी न्युटेटिव बना दिया है कि साबु दाने के अलब से प्रिस्पी हो चुकी है अब यह बन देखिए मार्केट में बन मिलते हैं से कटे हुए आप इन बन को इस तरह से सेख लीजिए अब मैं इसमें जह यह पर अब लगा दो दो तक यह मैंने इसमें पररगार में टिक्की अपर यहां पर नहीं चाह को प्छा दो और दिया अब मैं इसमें थोड़ा साजा दो इस तरह से और यहां बन गी आमार बर्गर आप पूपर से इसमें तमाटा सोस लगा देजिए इस तरह से आप अगे खाये देखिए इंज्वाइब कीजिए और अगर आप मेरे चानल में नए है तो प्रीस आपे से लाइक शेर इन सिस्क्राइब जरोड कीजिए और कमेंट करके बताएए कि आपको ये आलू टिक्की बर्गर किस तरह से लगा है इंज्वाइब